नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। ये देखिए, हम भाजी निकाल रहे हैं अपने बगीचे से। ये इसमें आयरन, कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है। ये देखिए, भाजी का नाम नहीं पता है। ये भी छत्तीसगढ़ की भाजी, मिर्ची तोड़ रहे हैं। आप लोगों को पता होगा तो प्लीज़ नाम बताइएगा हमको। ये हमारे पति देव छत्तीसगढ़ से मंगाए थे। ये हमारे यहाँ मिर्ची भी लगी है। आज हम बनाने जा रहे हैं, थंबनेल में तो पढ़ ही लिए होंगे आप लोग, kheda की भाजी। ये हमने पानी डाल दिया है थोड़ा सा, आधा कप। ये kheda है, भाजी है। ये देखिए ऐसी होती है। ये हमने उसको काट लिया है, ये डंठल बहुत ही स्वादिष्ट होता है। जैसे मुनगा की सब्जी होती है ना, ऐसे काट काट के देखने में एकदम आपको चौलाई की भाजी जैसे दिखती है। छत्तीसगढ़ में बहुत होता है। ये बेबी कॉर्न था हमारे पास तो ले लिए हैं, आप पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं, मत डालिएगा। ये methi bhaji हमने लिया है, आप इसकी जगह दूसरी भाजी डाल सकते हैं। ये बीच में हमारे यहाँ चुकंदर रखा था, चुकंदर की भाजी ले लिया है हमने, उसको भी आप स्किप कर सकते हैं। kheda की भाजी बस से बना सकते हैं। बोलते हैं ना मथुरा का पेड़ा और वहाँ का, सॉरी, ये हमने टमाटर डाल दिया है, तीन चार टमाटर हैं। ये थोड़ा सा हल्दी डाल दिया है, बहुत अच्छी सब्जी लगती है। आगरा का पेड़ा, आगरा का पेठा, मथुरा का पेड़ा, छत्तीसगढ़ का kheda, भूल गए थे हम तो, फेमस है। ये हमने थोड़ा सा जीरा डाल दिया है, एक चम्मच, एक चम्मच धनिया, साबुत धनिया डाल दिया है। ये नौ दस कली वो लहसुन है, वही जो हमने मिर्ची तोड़ा था, तीन चार मिर्ची है इसमें। आप अपने टेस्ट के अनुसार मिर्ची ले सकते हैं। ये थोड़ा सा अदरक है, दो तीन इंच, ये हमने छील के काट लिया है धो के, इसको पीस लेंगे।
इसमें दो तीन सीटी आ जाए, फिर आप बंद कर दीजिएगा कुकर। ठंडा हो जाए फिर निकाल लीजिएगा। बहुत अच्छी लगती है। आप बस उसकी भी, उसकी डंडी जो है ना, उसकी भी बना सकते हैं सब्ज़ी। आप सभी लोगों को जो जो देख रहे हैं सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जितने हमारे सब्सक्राइबर हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद। ये हमने कढ़ाई जो वो कर दिया है, रख दिया, तब तक हमारी सब वो भाजी ठंडा आ रही, फिर दिखाते हैं आपको खोल के। ये हमने सरसों का तेल डाल दिया है। तेल आप अपने अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, हमारी भाजी ज़्यादा है। अभी इसको तलेंगे, भूजेंगे थोड़ा सा kheda को। ये हमने वही धनिया जीरा जो पीसा था उसको निकाल लिया है। ये kheda है, हमने तो कभी नहीं खाया था, जब से ससुराल में आए तभी इसका नाम सुना है। हम लोगों को उधर नहीं होता है। इसको बस दो मिनट आपको वो करना है, हल्का सा बस भूनना है, ज़्यादा नहीं, दो मिनट से ज़्यादा बिल्कुल नहीं, हाई फ्लेम में ये ऐसे करके निकाल लीजिए। यही हमने वो डाल दिया है बेबी कॉर्न छोटे छोटे काट के। आप बिल्कुल इसको स्किप कर सकते हैं। बहुत अच्छी लगती है सब्ज़ी इसकी। अगर आप लोगों कहीं से मिल जाए तो ज़रूर बना के खाइएगा, और बहुत पौष्टिक होती है। ये हमने थोड़ा सा दालचीनी डाल दिया है, एक डोंडा वो बड़ी इलायची है, दो छोटी इलायची है। ये थोड़ा सा लहसुन डाल दिया है, दो तीन कली छोटे छोटे टुकड़े में काट के। ये हमने दो मीडियम प्याज ले लिया है। आप अपने सब्जी जितनी हो उसके अनुसार से प्याज की मात्रा घटा बढ़ा सकते हैं। बस इसको हल्का गुलाबी थोड़ा सा करना है। थोड़ा सा हींग डाल दिया है हमने, एक पिंच। ये थोड़ा सा नमक डाल दिया है, उसको प्याज जल्दी से भुन जाती है इसलिए हमने डाला है।
ये देखिए, हमारी भाजी भी अच्छे से पक गई है। इसको अच्छे से मैश कर लीजिए इसी में, टमाटर वमाटर सब। प्लीज़ अगर वो भाजी का आप लोगों का नाम पता है तो बताइएगा क्या बोलते हैं। बहुत फ़ायदा, उसको हम लोग सलाद में भी काट के खाते हैं, बहुत अच्छी लगती है। ये थोड़ा सा हमने नमक डाल दिया है, एक चम्मच है, एक टेबल स्पून। आप अपने स्वाद अनुसार सब्जी के अनुसार डाल सकते हैं। ये धनिया पत्ती हमने डाल दिया है अभी। इस समय अगर धनिया पत्ती डालेंगे तो आपकी सब्जी में बहुत खुशबू आती है उसकी। मसाला वो प्याज भूनते समय डाल दीजिए। कमेंट करके बताइए कौन कौन खाया kheda की सब्जी। हमारे एमपी में तो बहुत कम हम मिलता है भाई। ये वही जो हमने मसाला डाला था उसको डाल दिया है। एक टीस्पून हल्दी डाला है इसमें। टमाटर डाले हैं इसमें, हल्दी डाला हुआ है, सब डाले थे। थोड़ा सा पानी डाल दिया वही मिक्सी का जार वो करके। इसको अच्छे से भून जाए। ये अदरक लहसुन का पेस्ट उसमें <clears throat> घी डाल दिया है एक चम्मच, भूल गए थे। घी डालने से खुशबू बहुत अच्छी आती है, स्वाद भी बहुत बढ़िया बढ़ जाए। किसी भी सब्जी में आप थोड़ा सा अगर घी है तो डाल दीजिए, आपके पास बटर नहीं है तो। इसको डाल के बस दस मिनट भूनना है आपको, घड़ी में देख के। जब अच्छे से भुन जाए तो इसको डाल देना है। ये kheda, ये हमारे फार्म हाउस में लगा, हमारे जेठ जी लगाए हैं इसको। पानी डाल दिया है हमने, देखेंगे तो एक पाव होगा। पानी अपने अनुसार आप डाल सकते हैं, ज़्यादा मत डालिएगा, अच्छा नहीं लगता है। ये देखिए ऐसे होना चाहिए। देखिए अच्छी तरह से उबाल आ गया है इसमें। इसको निकाल लेते हैं। लोहे की कढ़ाई है, दूसरे बर्तन में निकाल के फिर दिखाते। पूरी तरह से भी तैयार हो गई, बन गई है सब्जी। आपको सर्व करके दिखा रहे हैं। ये देखिए हमने प्लेट में अलग से निकाल लिया है। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। लाइक सब्सक्राइब ज़रूर।